आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे B A B S C B com के fifth semester के छात्र हैं, जिनको अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी co-curricular subject की परीक्षा देनी है, जिसका नाम है analytic ability and digital awareness. ये आप सभी को परीक्षा देनी ही देनी होती है यदि आप fifth semester में हैं, और इसी से जुड़े क्वेश्चन आपको इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए साबित होगी। तो चलिए शुरू करते बिना देरी के। तो पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का भैया कि किस ओरिगेमी डिजाइन में पेपर क्रेन है और इसे शांत का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। मतलब इसमें आपको क्वेश्चन आप सभी को मैंने आपको बता दिया कि लॉजिकल क्वेश्चन आएंगे, मैथमेटिक्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, कंप्यूटर के क्वेश्चन आएंगे, इंटरनेट के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे भी देखने को मिलेंगे, जैसे एग्जाम्पल के लिए रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि क्वेश्चन आ गया कि उन्नीस सौ सत्तानबे, उन्नीस सौ सत्तानबे में एक जनवरी को, एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तानबे को बुधवार था, तो दो फरवरी दो हज़ार, ठीक है, तीन में दो हज़ार, मतलब कि तीन फरवरी दो हज़ार, दो हज़ार तीन में कौन सा दिन था, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि मान लीजिए कि कोई मंथ है, देखिए जनवरी महीने में एक तारीख को संडे था, तो पाँच तारीख को कौन सा दिन पड़ेगा, ठीक है, इस तरह के आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैंने आपको बता ही दिया कि कई सारे इसी तरह के प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में। ध्यान रखेंगे कि मान लीजिए दो हज़ार, मान लीजिए बाईस को, ठीक है, एक जनवरी थी, तो एक जनवरी को कौन सा दिन था, ठीक है, मतलब एक जनवरी को मान लीजिए, मान लीजिए कि सोमवार था, ठीक है। और फिर क्वेश्चन मतलब कि एग्जाम्पल में देंगे कि दो हज़ार बाईस में एक जनवरी को सोमवार दिन था, तो एक जनवरी दो हज़ार तेईस को कौन सा दिन होगा, या फिर पाँच जनवरी को कौन सा दिन होगा, ठीक है, दो हज़ार तेईस में। इस प्रकार के क्वेश्चन दिए जाएंगे। हालांकि उसमें ऑप्शन भी होते हैं, उसमें आपको बताया भी जाएगा कि कैसे कैसे इसको सॉल्व किया गया। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए साबित होंगे, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। और पहला क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ ही दिया, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या, बा नंबर, तो कहेंगे, ठीक है, तेमरू। ओके, अगला प्रश्न है कि कागज की एक सीट को बिना काटे या चिपकाए मोड़कर थ्री डी ऑब्जेक्ट बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, ठीक है। तो कोई कागज़ है, कोई सीट है, ठीक है, उसको बिना काटे आप थ्री डी कोई भी उसको आकार दे रहे हैं, तो प्रक्रिया क्या कहलाएगी, तो उस प्रक्रिया को कहेंगे, ठीक है, मॉड्यूलर ओरिगेमी, ठीक है, मॉड्यूलर ओरिगेमी कहेंगे इस प्रोसेस को, याद रखेंगे, ठीक है। और जहाँ तक मुझे जानकारी है, मैंने देखा पेपर भाई कई यूनिवर्सिटियों में analytical and digital awareness का जो पेपर ये हो चुका है, ठीक है। तो उसमें मैंने ज़्यादातर पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, तो मैंने पचहत्तर नंबर बाई पचहत्तर नंबर के क्वेश्चन होते, पचहत्तर ही क्वेश्चन होते, पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, ठीक है। तो उसमें मैंने देखा है कि ज़्यादातर क्वेश्चन कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़े आते हैं। मान लीजिए पचहत्तर नंबर का पूर्णांक था, तो करीब करीब चालीस से पैंतालीस नंबर जो आपके वो कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़े ही थे, बाकी के रीजनिंग के थे और मैथमेटिक्स जो मैं आपको बता रखा हूँ, ठीक है, उस हिसाब लेकिन ज़्यादातर कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़े क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, मैंने देख लिया है। ओके, और क्या क्वेश्चन था कि कार्यवाही एक तरीका क्या हासिल करने में मदद करता, मान लीजिए कोई कार्यवाही है, ठीक है, ओके, उसके बाद उस चीज़ को किस चीज़ को हासिल करने में मदद करता है, तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, जोखिम और अनिश्चितताओं का प्रबंधन करना, ठीक है। का-, कार्यवाही भाई तभी तो होगी जब मान लीजिए कोई समस्या आए किसी को, या फिर कुछ अनहोनी हो रही है, या फिर मतलब कि ल-, किसी फिजिकल किसी के आदमी के द्वारा किसी को ठेस पहुंचाई जा रही है, ठीक है, तो भाई वो तरीका क्या अपनाएगा भैया, जोखिम है और उसको समस्या है तो सिंपल सी बात कार्यवाही करेगा ही करेगा। ओके, अगला प्रश्न है कि कार्यवाही के वैकल्पिक तरीकों का मूल्यांकन करने का उद्देश्य क्या कहलाता है या फिर क्या है, ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, सबसे प्रभावी समाधान चुनने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कार्यवाही के तरीकों का मूल्यांकन करते समय आमतौर पर किस कारक पर विचार नहीं किया जाता है, मतलब किस चीज़ पर विचार नहीं किया जाता, बाकी सभी पे किया जाता है, तो वो है व्यक्तिगत, अ, प्राथमिकताएँ को देखते हुए इस पे मूल्यांकन नहीं किया जाता, ठीक है, और सभी पर बाकी सभी जितने भी चीज़ें उन पे विचार किया जाता है कि समय की कमी, संभावित परिणाम, लागत, प्रभावशीलता, इन सभी पर ध्यान दिया जाता है, लेकिन व्यक्तिगत प्राथमिकताएँ पर नहीं ध्यान दिया जाता है। अगला कि कार्यवाही का तरीका क्या है, तो सिंपल सा इसका उत्तर है कि कार्यवाही का जो तरीका है वो है, ठीक है, एक विशिष्ट लक्ष्य प्राप्त करने के लिए एक योजना है चरणों का सेट। भाई मान लीजिए किसी के ऊपर आपको कार्यवाही करना है, ठीक है, तो उसका भाई कोई लक्ष्य होगा किस चीज़ के लिए आप कर रहे हैं, ठीक है, तो सही उत्तर इसलिए बी हो जाएगा। आप अगला मतलब कि अलग-अलग परिभाषाओं में भी समझ सकते हैं, अलग-अलग उदाहरण में भी समझ सकते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया विधि विकास, ठीक है, विकसित करने का एक कदम नहीं है। निम्नलिखित में से एक कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो क्रिया विधि, कोई भी क्रिया हो या फिर कोई भी कार्य हो, ठीक है, वो विकसित करने का एक कदम नहीं है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, योजना चरण को छोड़ना, ठीक है। ये एक किसी भी चीज़ को विकसित करने का, भाई कोई चीज़ आप करेंगे तो भाई स्टेप बाय स्टेप उसको लगातार करना चाहिए आपको, ये नहीं कि कोई योजना आप बनाएं उसको छोड़ दें, ठीक है, तो योजना छोड़ देंगे तो वो चीज़ विकसित कहाँ हो पाएगी, डेवलपमेंट कहाँ हो पाएगा उसका, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि कार्यवाही के वैकल्पिक तरीकों की पहचान के बाद कौन सा कदम उठाया जाता है। तो सिंपल सा इसका उत्तर है कि वहाँ पर, ठीक है, कार्य, ठीक है, कौन सा सही उत्तर होगा, आ नंबर, कार्यान्वयन किया जाता है, ठीक है, कार्य अन्वयन, ठीक है, यही किया जाता है, याद रखेंगे, यही कदम उठाया जाता है। अगला प्रश्न है कि मैग्नेटिक टेप की मेमोरी एक्सेस, ठीक है, मैग्नेटिक टेप की मेमोरी का एक्सेस मोड क्या है, ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा सही नंबर बी नंबर, ठीक है, सीक्वेंशियल, ठीक है। मतलब कि मैग्नेटिक टेप, जैसे कि कोई चीज़ आप देखते नहीं कि टेप करने, रिकॉर्ड करने वाला है, फिर किसी चीज़ से आवाज़ निकले, साउंड तरीके, भाई किसी चीज़ में जैसे कि आप मोबाइल में गौर रखते कहीं ना कहीं में मैग्नेटिक चीज़ें यूज की जाती है तभी आप लोग सुन पाते हैं, ठीक है। वो आपकी ओर आकर्षित करता है तभी आवाज़ वो निकलती है। जैसे कि आपने स्पीकर में देखा होता चुंबक नहीं लगा होता, वही वाली बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पर मैग्नेटिक टेप की मेमोरी का एक्सेस मोड क्या है, वो सिक्वेंशियली मतलब स्टेप बाय स्टेप सीक्वेंस में चलता है, ठीक है। अगला है कि सी डी रोम, यानी कि सी डी रोम निम्नांकित में से किसका उदाहरण, ये सब सारे क्वेश्चन आपके कंप्यूटर से जुड़े होंगे, ठीक है। तो सी डी रोम जो है वो बहुत बड़ा जो उदाहरण है वो किस चीज़ का है आपको बताना है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सही जो होगा वो हो जाएगा ऑप्टिकल मेमोरी का, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्टिकल मेमोरी का, ये सबसे बड़ा उदाहरण है, ठीक है। क्योंकि सीडी आप लोग देखते होंगे कि जो बाहर से लगाई नहीं जाती सीडी कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पे। ओके, अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर की अस्थाई असमर्थ होती है, यानी कि कंप्यूटर की जो अस्थाई मेमोरी होती है वो कौन सी होती है इन ऑप्शनों में से। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, रोम। रोम जो होती है वो कंप्यूटर की अस्थाई मेमोरी होती है। बाकी जो जैसे कि रैम है, रैम क्या होता है, रैम में रैम में यही होता है कि आपका जो डेटा है वो मतलब कि मान लीजिए आप कुछ कर रहे हैं काम, अचानक से लाइट चली गई तो आपका कंप्यूटर बंद हो जाएगा, तो दोबारा आपका लाइट आएगी खुलेगा तो आपका कंप्यूटर में जो आप लिख रहे हैं ना, जो टाइप कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, वो पूरी तरह क्लोज हो जाएगा। लेकिन रोम में, रोम में ये होता है जब आप कुछ सेव कर देते हैं तो उसमें सेव रहता है, और फिर लाइट आए जाए, कंप्यूटर बंद हो खुले, वो आपके कंप्यूटर में सेव रहेगा, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर बंद होने पर किसका डाटा नहीं हटता है, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी, ठीक है। तो मतलब कि अगर मान लीजिए कंप्यूटर बंद हो गया तो इनमें से किसका डेटा आपका जो है वो नहीं हटता है, तो सही उत्तर हो जाएगा इन सभी का। मतलब फ्लॉपी डिस्क में डेटा है तब भी नहीं हटेगा, हार्ड डिस्क में है तब भी नहीं हटेगा, मैग्नेटिक टेप में है भी तब भी नहीं हटेगा। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा इन सभी का। मतलब कि इन कंप्यूटर बंद होने पर इनमें से, ठीक है, जो डाटा है, ठीक है, किसी का भी नहीं हटेगा, ठीक है। सी डी रोम क्या है, तो सी डी रोम सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे, जो सी डी रोम होता है वो द्वितीयक मेमोरी होती है, जिसको द्वितीयक के नाम से जानते हैं इन ऑप्शनों में से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि डॉट डॉट के डेटा को अस्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए द्वितीयक मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। कौन सी मेमोरी का प्रयोग किया जाता है, ऐसी कौन सी द्वितीयक मेमोरी है जिसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर भरा जाएगा जो स्टार्टिंग में वो भरा जाएगा, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, भरा जाएगा यहाँ पर रैम, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे, रैम के डेटा को अस्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए द्वितीयक मेमोरी का प्रयोग किया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, मतलब इसमें स्टोर किया जा सके, ठीक है, परमानेंटली।
अगला प्रश्न है कि कौन सी मेमोरी बाहरी उपकरणों से कंप्यूटर में डाली जाने वाली मेमोरी है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, द्वितीयक या सहायक मेमोरी। ये क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सी मेमोरी बाहरी उपकरणों से कंप्यूटर में डाली जाती है। तो इसमें सी डी रोम आ जाता है, आप सभी को मालूम है। इसमें होता है कि बाहर से एक तरीके से बोलते हैं कि जिसको डिस्क ड्राइव उसको बोल, उस बोल नाम से जानते हैं, ठीक, ध्यान रखेंगे सी डी राइटर के राइटर के नाम से जानते हैं। तो सी डी राइटर का काम क्या होता है कि आप उसको कंप्यूटर पे जोड़ देंगे, ठीक है, और इतना बड़ा रहता उसी में आप लोग सी डी लगा देंगे, ठीक है। सी डी लगाने के बाद सी डी अंदर चली जाएगी, ठीक है, उसके बाद ये केबल के माध्यम से वो आपके कंप्यूटर में शो करने लगेगी, ठीक है। तो वही होती द्वितीयक या सहायक मेमोरी। अगला प्रश्न है कि प्राइमरी सॉरी फ्लॉपी डिस्क की तुलना में, फ्लॉपी डिस्क की तुलना में कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सीडी में डेटा एक्सेस की जो दर है वो एक जैसी है, तेज है या फिर धीमी है, कौन सी इन ऑप्शनों में से क्या सही होगा? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। सही उत्तर हो जाएगा बहुत तेज है, ध्यान रखेंगे। फ्लॉपी डिस्क की तुलना में कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सीडी में जो डेटा एक्सेस की दर है वो बहुत ही तेज है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी जो बहुत बड़ी संख्या में आंकड़ों को सुरक्षित रखती है वो क्या कहलाती है, ठीक है। कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी जो बहुत बड़ी संख्या में आंकड़े यानी कि बहुत सारे डेटा, बहुत सारे, ठीक है, मान लीजिए कि आपके घर का बायोडाटा और पूरे आपके गांव का बायोडाटा, आपके ज़िले का डेटा, सभी इन सभी को जो आपके कंप्यूटर में, ठीक है, सेव करता है, सुरक्षित करता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है वही आपको बताना है, ठीक है। कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी जो बहुत बड़ी संख्या में आंकड़ों को सुरक्षित करती है उसको किस नाम से जानते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा डेटा, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में आप लोग बहुत ज़्यादा स्टोर मूवी हैं, सॉन्ग हैं, या फिर आपका कोई डेटा है, बहुत सारे गेम हैं, ठीक है, कुछ भी आप लोग उसमें स्टोर कर सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा संख्या में आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। पचास मूवी, साठ मूवी, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार गाने, ठीक है, वीडियो गाने सब आप स्टोर कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा उसमें आंकड़ा आप स्टोर कर सकते हैं डेटा। सही उत्तर आ हो जाएगा हार्ड डिस्क, ठीक है। फ्लॉपी डिस्क में होता है, फ्लॉपी डिस्क में भैया क्या होता है, तो सिंपल सा उत्तर है, फ्लॉपी डिस्क में डेटा स्टोरेज डिवाइस होती है, आप सभी को मालूम ही है कि डेटा स्टोर होता है फ्लॉपी, फ्लॉपी डिस्क में इन ऑप्शन में से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस डिस्क को कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं, ये आप सभी जानते होंगे अच्छे से, मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं क्योंकि मैं कई बार बता चुका हूँ, ठीक। कॉम्पैक्ट डिस्क को सीडी के नाम से जानते हैं, तो सिंपल सा उत्तर भैया ऑप्टिकल डिस्क है, ठीक है। जो कॉम्पैक्ट डिस्क है ये एक प्रकार की ऑप्टिकल डिस्क है, ठीक है।
याद रखेंगे। और रैम क्वेश्चन कह रहा है कि रोम का विस्तृत नाम क्या है, यानी कि रोम का फुल नेम क्या है। तो रोम का फुल नेम आप लोग जानते हैं कि रीड ओनली मेमोरी होता है, याद रखेंगे। रैम का पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी होता है। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से तथ्य एप्लीकेशन विंडो से संबंधित हैं, ठीक है। अगर आपने कंप्यूटर की जानकारी ली या डिप्लोमा किया है, कंप्यूटर कोचिंग की है, तभी आप लोग इसको अच्छे से समझ पाएंगे, अदरवाइज कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो ये आपके ऊपर से जाएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। कंप्यूटर में विंडोज होता है, ठीक है, तो विंडोज में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, उसी से संबंधित क्वेश्चन है कि वे ऑप्शन जो हैं वो किससे संबंधित हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन जो ऑप्शन देगी एप्लीकेशन विंडो से संबंधित है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें भाई, मेनू बार भी विंडो में होता है, कंप्यूटर में होता है, टाइटल भी बार होता है, स्टैंडर्ड भी बार होता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि फिल्टरिंग का अर्थ क्या है। फिल्टरिंग मतलब कि किसी भी डेटा को मान लीजिए आपको आसानी से कलेक्ट करना है, मान लीजिए आप लोग आपके जिस भी आप लोग राज्य में रहते हैं उस राज्य में अमित नाम के बहुत सारे बहुत सारे लोग होंगे, ठीक है, बहुत सारे लोग होंगे आपके राज्य में, तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये हमारे गांव का या फिर हमारे पड़ोसी है, यही अमित कौन सा है, ठीक है, क्योंकि आपके भाई अमित तो बहुत सारे हैं, ठीक है। तो आप फिल्टर का यूज करके, वहाँ पर फिल्टर का यूज करके आप डाल देंगे कि अमित, आप अपने शहर गांव का नाम डाल देंगे तो वो तुरंत मतलब फिल्टर होके आ जाएगा कि भैया ये वाला अमित जो है वो आपके इस गांव, आपके इस शहर का है, ठीक है। तो यहाँ पर फिल्टर ही यूज होता है, वरना एक एक करके सर्च करेंगे कि भैया ये हमारा कौन सा, मतलब ये अमित कौन से गांव का है, एक एक करेंगे तो काफ़ी समय लगेगा, तो वहाँ पर फिल्टर यूज किया जाता है, ठीक है। तो फिल्टर में आप लोग नाम डालेंगे प्लस जिस गाँव है वो डाल देंगे, तुरंत आप लोगों का डेटा आ जाएगा, ठीक है, ओके। तो सही उत्तर हो जाएगा फिल्टरिंग का अर्थ है कटिंग, ठीक है। अगला प्रश्न है कि टाइपिंग एरिया को मैक्सिमाइज करने के लिए प्रयुक्त होता है। तो मान लीजिए यहाँ पर आप लोग टाइप कर रहे हैं, एम एस वर्ड में कर रहे हैं, ठीक है, या फिर कहीं पर भी टाइप कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको मैक्सिमाइज करने के लिए मतलब कि बड़ा करने के लिए, ठीक है, विंडो को, ठीक है, ए, करने के लिए आप क्या प्रयुक्त करेंगे। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, उसको कहेंगे फुल स्क्रीन व्यू, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्पेलिंग तथा ग्रामर डायलॉग बॉक्स को डिस्प्ले करने के लिए कौन सा फंक्शन की उपयोग में आती है। ये क्वेश्चन भैया ये कह रहा है कि मान लीजिए कि आपने लिखा, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपने लिखा कि मैंगो, मैंगो, ठीक है, मैंगो लिखा, उसके बाद आ, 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 आ मैंगो की स्पेलिंग ये हो गई मान लीजिए, वरना आपको मान लीजिए मैंगो की स्पेलिंग नहीं मालूम, आपने लिखा मे एन मैंगो ऐसे लिखा, जैसे कि मैंगो, तो यहाँ पर आपका जो कंप्यूटर में स्पेलिंग चेकर होता है, जो ग्रामर होता है, वो इसको तुरंत यहाँ पर जैसे ये वर्ड लिखेंगे, यहाँ पर रेड रेड दिखा देगा कि भैया ये आपने जो लिखा है मैंगो की स्पेलिंग ये पूरी तरह गलत है, ठीक है। तो अगर आपको जानना है कि भैया इसकी सही स्पेलिंग क्या होगी, तो वहाँ पर आप स्पेलिंग एंड ग्रामर में जाएंगे कंप्यूटर में, ठीक है, फंक्शन में, ठीक है। वहाँ पर आप एक की दबाएंगे, उस की को बोलते हैं एफ सेवन, ठीक है। एफ सेवन जैसे दबाएंगे आपके सामने सही स्पेलिंग वाला, मतलब मैंगो की स्पेलिंग जो सही होगी वो आपके सामने लिख के आ जाएगी, तो आप उस पर टिक कर देंगे, ठीक है। तो मतलब स्पेलिंग को सही और चेक करने के लिए एफ सेवन की का प्रयोग किया जाता है, ठीक, कंप्यूटर में कीबोर्ड से। अगला है कि डॉट डॉट या सबसे लोकप्रिय इंटरनेट गतिविधि है, इन ऑप्शन में से कौन सी? के सामने संप्रेषण की पहले इसका मतलब कि उत्तर अच्छे से आपको समझ लें, इसलिए मैंने आपके समस्त संप्रेषण की परिभाषा या फिर संप्रेषण क्या उसकी परिभाषा प्रस्तुत कर दी है, क्योंकि सही उत्तर वहाँ पर संप्रेषण होगा, ठीक है। तो संप्रेषण के प्रकार, सेवाएं एवं महत्व। संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच मौखिक रूप से, लिखित रूप से, सांकेतिक या प्रतीकात्मक माध्यम से विचार एवं सूचनाओं के प्रेषण की प्रक्रिया ही संप्रेषण होती है, ठीक है। तो इसीलिए वहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा संप्रेषण। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका द नंबर, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि साइबर सुरक्षा की विशेषता क्या है इन ऑप्शन में से। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे भैया, साइबर की जो विशेषता है वो अनुपालन, आंतरिक खतरों से बचाव, ठीक है, ये है साइबर सुरक्षा की विशेषता, ठीक है, कि भैया वो बाहर खतरों पे या फिर इंटरनेट पे कुछ आप काम कर रहे हैं या फिर उस तरह का कुछ ऑनलाइन माध्यम से आप लोग कुछ कर रहे हैं, तो एक तरीके से उसके उसका मतलब देख रेख के काम होता है, ठीक है। साइबर की विशेषता, साइबर का मतलब ये है कि आप किसी ठगी के चक्कर में ना पड़ जाएं, ऑनलाइन आपके साथ कोई हैकिंग ना कर ले, आपका डेटा कोई ना चुरा ले, आपके पैसे कोई ना निकाल ले एटीएम से या फिर आपके मोबाइल से, ठीक है। तो ये उसकी विशेषता, अनुपालन और आंतरिक खतरों से बचाव इसकी विशेषता है, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर सिस्टम या उससे जुड़ी जानकारी को चुराने, जासूसी करने, हानि पहुंचाने या नष्ट करने के प्रयास के रूप में परिभाषित किया गया है। तो सिंपल सा इसका उत्तर है, आप सभी जानते भी होंगे, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हाँ, उसे कहेंगे साइबर हमला, यानी कि आपके कंप्यूटर पे डेटा कोई चुरा ले, डाटा आपका कोई डिलीट कर दे, ठीक है, और आपका डेटा ट्रांसफ़र कर ले, ठीक है, इस तरह की जो हानि है उसको हम क्या कहेंगे, उसको साइबर हमला कहेंगे, ठीक है, कंप्यूटर वाली भाषा में, ठीक है। और ऐसे सिंपल में बोलेंगे भैया चुरा लिया हमारा, हमारे पैसे चुरा लिया, हमारे, हमारा जो सामान था उसको चुरा लिया, ठीक है। लेकिन जो कंप्यूटर पे फिर ऑनलाइन माध्यम से जो चुराया जाता है उसे साइबर हमला कहा जाता है, ठीक है, साइबर क्राइम।
अगला कि साइबर सुरक्षा किसकी सुरक्षा करती है? तो सिंपल सा उत्तर इसका लिखेंगे, साइबर सुरक्षा है वो साइबर सुरक्षा अपराधियों की सुरक्षा, अपराधियों की सुरक्षा करती है। मतलब कि साइबर सुरक्षा का काम होता है जो मतलब कि साइबर अपराधी होते हैं, ठीक है, उनसे रक्षा करना, ठीक है, कि वो आपके डेटा को हैक ना कर ले। अगला क्वेश्चन है कि सेव एज के लिए शॉर्टकट की कौन सी प्रयोग की जाती है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। जैसे कि मान लीजिए आपको डेटा को एक बार सेव है, दोबारा से उसको सेव करना चाह रहे हैं किसी दूसरे नाम से, तो वहाँ पर आपको एफ ट्वेल्व की दबाना पड़ेगा कीबोर्ड से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वर्कशीट में कंट्रोल मेनू प्रदर्शित होता है, ये आपका संबंधित है एक्सेल एम एस जो हमारा, ठीक है, एम एस ऑफिस होता है उसका एक पार्ट है जिसका नाम है एम एस एक्सेल, ठीक है। तो एम एस एक्सेल से जुड़ा क्वेश्चन कि वर्कशीट में कंट्रोल मेनू प्रदर्शित होता है कहाँ पर, वो आपको बताना है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, टॉप बॉर्डर के ऊपर, सबसे ऊपर, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम ध्यान देंगे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हेल्प के लिए ए, कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और आप सभी के एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है। उत्तर इसका सही हो जाएगा कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में। सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, एफ वन प्रेस करेंगे वहाँ पर, कौन सा, एफ वन, ठीक है। अगला है कि किसी वर्कशीट का अंतिम सेल जिसमें डेटा होता है, ठीक है, सिलेक्ट करने के लिए क्या प्रयोग करते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर हम प्रयोग करेंगे, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर हम, ठीक है, सिलेक्ट करने के लिए जो प्रयोग करेंगे उस की का नाम है कंट्रोल इंड। कंट्रोल इंड करते ही आप लोग सबसे लास्ट में पहुँच जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसी वर्कशीट में स्पेलिंग चेक करने के लिए क्या प्रयोग करते हैं, तो अब आपका एक्सेल हो चाहे एम एस वर्ड हो, किसी में भी आप लोग चेक करेंगे तो अब सेवन ही की से किया जाता है, ठीक है, चेक करने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि किसी भी वर्कशीट में टेक्स्ट को किसी अन्य वर्कशीट में लिंक करने के लिए ए, क्या प्रयोग किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कोई यूट्यूब लिंक भेजता है या फिर फेसबुक की लिंक भेजता है, किसी की भी लिंक भेजता है, तो लिंक्स पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो उस लिंक पे क्या अटैच है, क्या वीडियो है, क्या फेसबुक का वीडियो है या फिर किसी चीज़ का वीडियो, वो क्या है, वो आपको जानकारी मिलती है। तो सेम वैसे ही है, आपको यहाँ पर लिंक दे दी जाएगी, लिंक से आप लोग जो भी अटैच करेंगे वो आपको दिखेगा जब उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, कंट्रोल के, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि जिसको हाइपरलिंक भी बोलते हैं, ठीक है, सूचना जो वर्कशीट भी, सूचना जो वर्कशीट में भरी जा सकती है वह क्या हो सकती है, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द। भाई फार्मूला भी हो सकता है, नंबर भी आप भी भर सकते हैं, टेस्ट भी डाल सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्क्रॉल बार का उपयोग है, स्क्रॉल बार का उपयोग क्या है इन ऑप्शनों में से, तो स्क्रॉल बार का जो उपयोग होता है वो होता है फाइल को सरकाने के लिए, मतलब कि जैसे कि फाइल है तो हमको बहुत सारी फाइल तो हमको नीचे जाना तो उसको मैं स्क्रॉल करेंगे ऐसे ऐसे, जैसे इसको स्क्रॉल हम कर रहे हैं ऊपर से नीचे, ठीक है, इसी तरह, ओके। अगला प्रश्न है कि अनुवाद प्रोग्राम, ट्रांसलेटर प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा को निम्न स्तरीय भाषा में अनुवाद करता है उसे क्या कहते हैं? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, उसको कहेंगे कंपाइलर कंप्यूटर भाषा में, ठीक है। अगला कि एम एस एक्सेल में एक फाइल को क्या कहते हैं? तो एम एस एक्सेल में कोई फाइल होता ही है उसको हम जानते हैं वर्कबुक के नाम से, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि स्प्रेडशीट, ये भी आपके एक्सेल से जुड़ा क्वेश्चन है कि स्प्रेडशीट में कॉलम या पंक्ति पे जुड़ने के बिंदु को क्या कहते हैं, ठीक है। तो इस पूरे के पूरे पैक को, जैसे कि कॉलम है और पंक्ति जब जुड़ जाती है, ठीक है, पंक्ति एक, ठीक है, कॉलम है और एक पंक्ति है, ठीक है, ये जुड़ जाती है तो इसको क्या कहेंगे, ठीक है, हम वही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, उसको कहेंगे हम सेल, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो जैसे कि मान लीजिए कि आपकी पंक्ति इधर से जुड़ गई और आपके ये कॉलम जुड़ गए, तो क्या बोलेंगे इस, इस पूरे के पूरे बॉक्स को हमको हम सेल बोलते हैं कंप्यूटर भाषा में, एक्सेल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया नीचे दिए गए सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से समृद्ध हैं सिवाय किस चीज़ के, सिवाय वायरस, ठीक है, डिटेक्शन के सिवाय जो बाकी जो आपके सेल हैं, वर्कशीट है, फार्मूला, ये सब आपके स्प्रेडशीट यानी एक्सेल से संबंधित, ठीक है, शब्द हैं, बाकी ये द नंबर नहीं है बस। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कागज़ को विभिन्न आकृतियों और डिजाइनों में मोड़ने की तकनीकों को क्या कहा जाता है, ठीक है, रखेंगे इस तकनीक को हम कहते हैं ओरिगेमी। अब जान लेते हैं भैया ओरिगेमी होता ही क्या है, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। ओरिगेमी की परिभाषा, ओरिगेमी वह कला है जिसमें पेपर को कई डिजाइन में फोल्ड किया जाता है, जिससे एक मान लीजिए कोई शेप्स है या फिर कोई आकृति है, ठीक है, बनती है। पेपर फोल्ड कर तरह तरह की आकृतियाँ बनाने वाले कलाकार को पेपर फोल्डर कहते हैं, ठीक है। तो एक ओरिगेमी जो है एक कला होती है जिसमें पेपर और पेपर को कई डिजाइनों में फोल्ड किया जाता है ताकि वो किसी न किसी आकृति में दिखे, वो डिब्बे की तरह दिखे, वो एक चाँद की तरह दिखे, ठीक है, वो ठीक है एक त्रिकोण की आकृति में दिखे, यानी कि बहुत सारे अलग-अलग तरीकों में वो दिखे, ठीक है, अलग-अलग शेप्स में, ठीक है, जिसको हम ओरिगेमी कहते हैं। ओरिगेमी एक कला है जिसमें पेपर के कई डिजाइन में फोल्ड किया जाता है, बस इतना ध्यान रखेंगे, ओके। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि यदि एक घन को या फिर यदि एक घन के फलकों को काले रंग में रंग दिया जाए और फिर घन को एक ही आकार में चौंसठ छोटे घनों में काट दिया जाए तो उनमें से कितने का ठीक, मतलब उनमें से कितने का ठीक एक फलक रंगा हुआ होगा, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन सही उत्तर इसका हो जाएगा चौबीस, ठीक है, वो चौबीस फलक रंगों में रंगा होगा, ठीक है। अगला है कि जटिल डिजाइनों को कागज में काटने की कला को क्या कहा जाता है, ठीक है, जटिल डिजाइन को, ठीक है, कोई जटिल डिजाइन उसको कागज में काटने की कला को हम क्या कहते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन याद रखेंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, बताइए। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, पेपर कटिंग कहेंगे इसको, ठीक है।
सही। अगला प्रश्न है कि किस प्रकार की पेपर कटिंग में कागज के एक टुकड़े को मोड़कर और काट कर डिजाइन बनाना शामिल है, ठीक है। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, उसको कहेंगे किरीगामी। अगला है कि पैपेल पिकाडो शब्द का तात्पर्य किससे है, किस चीज़ से मतलब कि है, ठीक है। पैपेल पिकाडो का मतलब क्या होता है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो इसका मतलब होता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। इसका मतलब होता है, ठीक है, मैक्सिकन पेपर कटिंग, ओके। अगला है कि उस केंद्रीय रेखा बिंदु को क्या कहते हैं जिसके चारों ओर कागज मोड़ा जाता है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, इसको कहा जाता है क्रीज लाइन, सा नंबर, ओके। अगला प्रश्न है कि उपकेंद्रीय रेखा या बिंदु को क्या कहते हैं जिसके चारों ओर कागज मोड़ा जाता है, ठीक है। तो इस प्रक्रिया या फिर इस प्रोसेस को हम कहेंगे, ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, क्रीज लाइन बोलेंगे इसको, सही उत्तर सा हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया किस प्रकार की तह कागज को आधा मोड़कर दो बा दो बराबर भागों में विभाजित कर देती हैं, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, वो है घाटी वलन के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगला कह रहा है कि पेपर फोल्डिंग में माउंटेन फोल्ड क्या बनाता है, तो वो जो बनाता है, ठीक है, याद रखेंगे, उसका नाम है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, उसका नाम है एक ऊपर की ओर चोटी बनाता है, ठीक है, एक ऊपर की ओर चोटी बनाता है पेपर फोल्डिंग में माउंटेन फोल्ड, ध्यान रखेंगे, ठीक है। प्रश्न कह रहा है कि इनमें से किस प्रकार के कागज का उपयोग आमतौर पर जटिल कागज काटने के लिए नहीं किया जाता, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर the, tissue paper आप जानते होंगे, ठीक है, जो जब कभी आप लोग पार्टी वार्टी में जाते हैं तो मिलता नहीं है सफ़ेद सफ़ेद, उसे ही बोलते हैं टिश्यू पेपर, ठीक है। अगला कि पेपर फोल्डिंग में बोन फोल्डर का उपयोग करने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो इसका जो प्राथमिक उद्देश्य होता है वो होता है तेज, ठीक है, सिलवटे बनाना। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस प्रकार की पेपर कटिंग जटिल डिजाइन बनाने के लिए कागज की पतली पट्टियों का रोल करना शामिल है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ए, ठीक है, क्यूलिंग। अगला कि पेपर फोल्डिंग के संदर्भ में, ठीक है, टेस्टलेशन शब्द, ठीक है, टेस्सेलेशन शब्द का क्या अर्थ है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ओवरलैप या, ठीक है, गैप के बिना सतह को कवर करने के लिए एक पैटर्न को दोहराना। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा मूल ओरिगेमी फोल्ड नहीं है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, वो है ट्विस्ट फोल्ड नहीं है, बाकी सब है, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन सा प्रसिद्ध जापानी ओरिगेमी कलाकार अपनी जटिल और जीवंत ओरिगेमी रचनाओं के लिए माना जाता है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन याद रखेंगे, तो उनका नाम है सातोशी कोमिया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस प्रसिद्ध वस्तुकार ने अपने वस्तुशिल्प डिजाइन में ओरिगेमी सिद्धांतों को शामिल किया है, ठीक है। तो उनका नाम है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, उनका नाम है साहा हदीद, ठीक है, साहा, ठीक है, जाहा हदीद का नाम है जाहा हदीद, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा शब्द त्रिआयामी छवि बनाने के लिए कागज़ के टुकड़ों को परत करने की तकनीकी का वर्णन है, ठीक है। तो सही उत्तर उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ब नंबर, ठीक है, उसको कहेंगे डेको पेज, ठीक है। इसी तरह आपको आगे भी कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिसको आपको तैयार कर लेना। बेसिक क्वेश्चन जैसे कि रोम का पूरा नाम आप जानते हैं कि ठीक, रीड ओनली मेमोरी होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है मेमोरी सेल को किस नाम से और जानते हैं, ठीक है, ये आप सभी को अच्छे से मैंने बता ही रखा, आप लोग जानते हैं, ठीक। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति को यानी कि अस्थायी मेमोरी को क्या कहते हैं आप सभी को अच्छे से मालूम है कि भैया कौन सी रोम होती है, ठीक है, आप सभी को मालूम है। और रोम का मतलब क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी आप सभी को मालूम है। इस तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपको तैयार कर लेंगे। कुछ ही क्वेश्चन, बाकी लगभग लगभग प्रश्नों का उत्तर मैंने आपको बता दिया। ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। इसमें से कई सारे आपको दस पंद्रह नंबर जरूर आपके प्रश्न, मतलब कि दस नंबर पंद्रह नंबर के जो क्वेश्चन है आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। जय हिंद।